So hello guys welcome to our advance structure series. तो दोस्तों, आज मैं वीडियो चालू करूं उससे पहले let me thanks all of you guys for commenting and appreciating me. और एक मैं आपको बहुत ही बढ़िया कमेंट दिखा रहा हूँ, काजल विश्वा जी ने लिखा हुआ है ये, thank you so much, I am learning new things through your channels. तो Kajal Vishwa ji thank you very much, और आई होप मैं आगे भी आपकी जो है आशा उसको पूरी करता रहूँगा। ठीक है, तो आज के जो सेंटेंसेस है वो कुछ इस तरीके से हैं। अपने बात करने का, आपके बात करने का तरीका किसी से कम नहीं है, यानी कि किसी से कम नहीं बोलते ना किसी को जब, तो परेशान मत हो, तुम किसी से कम नहीं दिख रहे हो। या फिर एक फुटबॉल खिलाड़ी के रूप में वह किसी से कम नहीं है। और या फिर जब मोल भाव की बात आती है ना बार्गेनिंग करने की, तो वो किसी से कम नहीं। यानी कब कभी इसी तरीके की सिचुएशन आती है ना, किसी को बताना यार तुम किसी से कम नहीं हो, बहुत अच्छा कर सकते हो, जैसे और लोग करते हैं उससे बल्कि ज़्यादा ही अच्छा कर सकते हो। तो पहले मैं आपको इसका स्ट्रक्चर बताऊंगा, फिर आपको सेंटेंस में उस स्ट्रक्चर को यूज़ करके बताऊंगा। आइए स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर तो कॉमन है, बहुत ईजी है। सेंटेंस आपका अगर कुछ है तो वो लगेगा पहले, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, फिर उसके बाद इज़ सेकेंड टू नन, यानी कि जैसे तुम किसी से कम नहीं हो तो you are you are second to none. ठीक है, अगर यहाँ पे जाहिर सी बात है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो सेकंड के पहले वाला जो हेल्पिंग वर्ब है वो चेंज हो जाएगा। अगर यू है तो आर आ जाएगा, आई है तो एम आ जाएगा। ठीक है, अकॉर्डिंग टू जो सब्जेक्ट ये हेल्पिंग वर्ब आपकी चेंज होती रहेगी। तो सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है वो तो इजी है, वो सेंटेंस आ जाएगा अगर आपका कुछ है पहले उसमें, फिर आपका सब्जेक्ट आ जाएगा और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर उसके बाद आपका आ जाएगा सेकंड टू नन। तो दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड कर दूं, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और जो लाइक वाला बटन है उसे हिट ज़रूर करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको इस तरीके के एडवांस स्ट्रक्चर और देखने हैं तो मैंने प्ले प्ले लिस्ट में इसका लिंक दे रखा है, वहाँ से आप जाके देख सकते हो। और डेली स्पीकिंग सेंटेंस की भी एक प्ले लिस्ट है, वहाँ से आप वो सेंटेंसेस भी देख सकते हो। तो आइए देखते हैं इसको सेंटेंस में कैसे बोलेंगे। परेशान मत हो, ठीक है, तुम किसी से कम नहीं दिख रहे हो। कभी कभी कोई होता है ना आदमी को किसी को टेंशन ज़्यादा होती है, यार मैं कैसा दिख रहा हूँ, पार्टी में जाऊँगा कोई मेरी हंसी तो नहीं उड़ाएगा, तो उसको बोलते हैं ना परेशान मत हो, तो किसी से कम नहीं दिख रहा। तो डोंट बॉदर, परेशान मत हो, अपने आप को परेशान मत करो। You are looking second to none, तुम किसी से भी सेकंड नहीं दिख रहे हो। ठीक है, ये मत सोचो कि तुम नंबर दो पे दिख रहे हो, जैसे और लोग दिख रहे हैं उतना ही अच्छे तुम दिख रहे हो और बढ़िया दिख रहे हो। तो परेशान मत हो, डोंट बॉदर, प्रेजेंट टेंस है यहाँ पे, जो मैंने टेंस सेंटेंस बताया था लगाने के लिए। फिर उसके बाद क्या आ गया, यू आ गया, you are looking second to none. ठीक है, होपफुली आपको कंसेप्ट क्लियर हो रहा होगा, और सेंटेंस देखोगे तो आपको और क्लियर होगा। फुटबॉल खिलाड़ी के रूप में वह किसी से कम नहीं है। कभी कभी होता है ना यार फुटबॉल प्लेयर बहुत अच्छा भाई, किसी सबसे बढ़िया वही है, तो कैसे बोलेंगे फुटबॉल प्लेयर के रूप में एज अ फुटबॉल प्लेयर। फिर आपका आ गया जैसे मैंने बताया था सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद इज, अगर क्योंकि ही के साथ इज लगता है, थर्ड पर्सन है ये, सिंगुलर पर्सन।
तो he is second to none ठीक है? तो as a football player he is second to none football खिलाड़ी के रूप में वह किसी से कम नहीं है, ठीक है? कैसे बोलोगे आप इसको? As a football player he is second to none structure कोई ज़्यादा कठिन नहीं है, आपको सिर्फ़ ये ध्यान रखना है कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है, ठीक है? तो he is second to none एक और सेंटेंस देखेंगे, क्योंकि जितना आप सेंटेंस देखोगे, बोलोगे, साथ में प्रैक्टिस करोगे, उतना ही ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होगा। आपके बात करने का तरीका किसी से कम नहीं है। कोई कोई होता है ना, कोई बहुत अच्छे तरीके से बात करता है स्किल्ड होता है, ठीक है दोस्तों, कैसे बोलते हैं? योर वे ऑफ़ टॉकिंग जैसे मैंने बताया था सेंटेंस कोई भी है या सेंटेंस का पार्ट तो your way of talking is second to none यहाँ पे यही सब्जेक्ट बन गया योर वे ऑफ़ टॉकिंग ठीक है, ये आपका क्या बन गया है एज ए सब्जेक्ट यूज़ हो रहा है इसमें। तो your way of talking is second to none तो आपको धीरे धीरे कंसेप्ट क्लियर हो, हो रहा होगा। आप जैसे और सेंटेंस में अपने यूज़ करोगे ना तो और ये चीज़ क्लियर होगी। ये तो बहुत कॉमन सेंटेंस है। कोई कोई बार्गेनिंग करने में बहुत एक्सपर्ट होता है ना उसको बोलते हैं जब मोल भाव की बात आती है तो वह किसी से कम नहीं है या मैं किसी से कम नहीं हूँ। तो जब मोल भाव की बात आती है पहले इसकी इंग्लिश बना दी हमने when it comes to bargain ठीक है? जब मोल भाव की बात आती है बार्गेन का मतलब आपको पता ही है मोल भाव का मतलब क्या हो गया? Bargain she is second to none वो किसी से कम नहीं है। या फिर अगर मैं किसी से कम नहीं हूँ तो I am second to none ठीक है? या फिर वही वे किसी से कम नहीं तो they are second to none ठीक है? कैसे हो गया पूरा सेंटेंस तो? When it comes to bargain she is second to none तो होपफुली आपको कंसेप्ट पूरा क्लियर हो गया होगा। दोस्तों, आप इस वाक्य की इंग्लिश में बना के नीचे कमेंट में लिख के दें, वह डांसर के रूप में किसी से कम नहीं है। मैंने इसी तरीके का स्ट्रक्चर आगे दे रखा है तो वह डांसर के रूप में किसी से कम नहीं है। तो होपफुली दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और जो लाइक वाला बटन है उसे हिट ज़रूर करें। Thanks for watching.